हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मेरा नाम Ratti pahat है। आज मैं आपको 2सीटर बॉक्स के बारे में बताऊंगा। 2सीटर सोफ़ा बॉक्स बोलते हैं इसको हम। आज इसके टोटल जानकारी दूंगा आपको, कैसे कपड़ा काटा जाता है, कैसे फॉर्म लगाई जाती है, या फिर यह कैसे बनाया जाता है, कितने रुपए का बिकता है। टोटल जानकारी इस वीडियो में मिलती मिलेगी आपको। आप ज़रा बने रहिएगा इस वीडियो में। दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं इसकी बिक्री की। दोस्तों, यह सबसे ज़्यादा बिकने वाला सोफ़ा है क्योंकि जगह कम घेरता है। ज़्यादातर लोग बाग इसे ही ख़रीदना पसंद करते हैं। आपके वहाँ पर बनता है या फिर नहीं बनता मुझे नहीं मालूम, हमारे यहाँ पर तो ये बनता है। अगर कोई भाई सीखना चाहता है हमसे कांटेक्ट कर सकता है, हम आपको सिखा दिखाएंगे। अब मात्र मेरे पास दस दिन रह लगन कोई बंदा दस दिन, दस दिन में उसको ट्रेंड कर कर दिखा दूंगा इस सोफ़े को। दस दिन में वो बोलने लगे मैं अकेला इस सोफ़े को बना लूँगा, दस दिन मेरे पास रह जाएगा जो बंदा। ये मैं गारंटी देता हूँ आपको, दस दिन के अंदर अंदर ही इस सोफ़े को बना कर दिखा दूंगा आपको। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसके बॉक्स की बात करते हैं, जो फ्रेम होता है उसको कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बारह एम एम प्लाई का यूज करते हैं इसमें। बारह एम एम प्लाई हमारे यहाँ पर तो बारह एम प्लाई यूज होती है। तो दोस्तों, प्लाई आती है हमारी छः चार की बारह एम प्लाई, उसमें से बारह बारह इंची के बारह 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 दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, चार पीस निकाल ले बारह बारह इंची के। जो चार फुटा होता है वो चार फुट की ही बेंच है ये। जो दो दो स्लब तो हो गए अगल बगल के, और दो होता है जो दो फुटा, उनमें से दो फुटा काट लें, दो कर ले उसमें से, वो साइड के हो जाएंगे। तब जाकर एक बॉक्स बना दें। और बारह एम प्लाई का और पल्ला बचेगा उसमें से इस हत्ता को फर्म निकाल लें, हत्ता को फर्म निकाल लें, उसी प्लाई में उसको ठोक दें। और इस प्लाई में ना तीन फंटी लगा दें, या पीपल की नीम की जो भी आप लगाना चाहें। जो फर्मा निकलेगा हैंडलों का, इस पर तीन फंटी लगा दें, तीन फंटी काफ़ी है, वो लगा दें। और जो नीचे है इसकी, नीचे इसके सिक्स एम प्लाई लगा सकते हैं आप, नीचे सिक्स सिक्स एम प्लाई। ऊपर जिस पे बैठेंगे उस पर हम पंद्रह एम एम पल्ला लगाते हैं, पंद्रह एम प्लाई, पंद्रह एम एम प्लाई जिस पर गद्दी लगाई जाती है उस पर पंद्रह एम एम प्लाई यूज होगी, क्योंकि उस पर बैठा भी जाता है। दोस्तों, इसके अंदर एक बॉक्स है, ये बॉक्स जिसमें हम कुछ सामान रख सकते हैं, जैसा कि आप ये खुला देख रहे हैं। इसमें तकिया वगैरह कुछ सामान रख सकते हैं। जो लंबाई होती है उस पर एक शेरू लगाया जाएगा, जिसको हम शेरू उसके सपोर्ट बन जाए उसकी, ताकि ऊपर दोस्तों ऊपर पंद्रह एम एम प्लाई का यूज करें, क्योंकि ऊपर बैठ बैठते हैं प्लाई टूट भी सकती है, क्योंकि गद्दी भी आती है, वैसे वजन भी आता है तो बैठने के लिए। तो हल्की प्लाई का यूज ना करें, फिर बाद में शिकायत आएगी, फिर आपको ही दिक्कत होती होगी। नीचे आप चाहे बारह एम प्लाई का यूज कर लें, नीचे सिक्स एम प्लाई लगा लें, और साइडों में बारह एम प्लाई लगा ले, वो तो आपको कोई दिक्कत नहीं, ऊपर सिर्फ पंद्रह एम एम प्लाई का ही यूज करें। तो दोस्तों ये तो फ्रेम की जानकारी हो गई। तो चलिए दोस्तों अब इसके कपड़े की बात करते हैं। दोस्तों इसका गद्दी का कपड़ा कटेगा। तो चलिए दोस्तों गद्दी का कपड़ा कैसे काटा जाता हूँ। दोस्तों गद्दी के कपड़े की लंबाई इसकी आप पैंसठ इंच काट लीजिए, पैंसठ इंच चौड़ाई आप उसको पैंतीस इंच काट लीजिए। अगर आप गद्दी वैसे नहीं लगाते तो गद्दी ऊपर बिछाकर जो फोम गद्दी होती है उसको बिछाकर इस पर कपड़ा ठोक दे और नीचे से इस कपड़े में पिंच ठोक दे, कोई सिलाई की ज़रूरत नहीं है, आप वैसे ही लगा सकते हैं। दोस्तों जो जो पल्ला ऊपर पंद्रह में पल्ला है उसमें ठोक दें। अगर आप बीच में कट देना चाहते हैं तो सिलाई दे सकते हैं उस गद्दी कपड़े में, सिलाई दे दें या रस्सी लगा दें। तो दोस्तों वो जो कब्जा है वो बारह में प्लाई में लगेगा और ऊपर पंद्रह में प्लाई में लगेगा, कब्जा लगाना पड़ेगा आपको तभी खुलेगा ये मुंदेगा। तो दोस्तों हत्तों के कपड़े की बात कर लेते हैं। हत्तों का कपड़ा कटेगा इक्कीस बाई अट्ठाईस इंची का, इक्कीस बाई अट्ठाईस इंची कपड़ा कटेगा हत्तों का। तो दोस्तों हत्तों पर आप चुन्नट दे सकते हैं, चुन्नट अच्छी लगती है। हत्तों पर सिलाई दे सकते हैं, सिलाई भी अच्छी ही लगती है। दोस्तों हत्तों पर फोम यूज करते हैं हम, डेढ़ इंची फोम, डेढ़ इंची फोम अगर बटन खींचने में थोड़ा गड्ढा पड़ जाता है तो अच्छी लगती है वो, डेढ़ इंची फोम खींच सकते हैं। तो बगली कपड़े की बात करते हैं इसकी। दोस्तों बगली कपड़ा अट्ठाईस बाई अट्ठाईस बाई इसका अठारह का कटेगा, अट्ठाईस इंच लंबाई अठारह इंच चौड़ाई वो कटेगा। तो दोस्तों इसका सामना सामना का कपड़ा कटेगा बारह बाई साठ इंची का, बारह बाई साठ इंची का सामने का कपड़ा काट लें। और आप आपको बताता हूँ इसका कुशन कैसे बनाया जाता है। तकिया बोलते हैं जिसको हम, तकिया चौदह बाई चौदह का बना सकते हैं या फिर सोलह बाई सोलह का बना सकते हैं। सोलह बाई सोलह का बनाकर साइड से सिल दे उसको, उसमें चुन्नट की सिलाई मार दें और उस पर फाइबर रुई भरना चाहे फाइबर रुई भर सकते हैं, सादा रुई भरना चाहे सादा रुई भर सकते हैं। और उसको रख दे, चाहे अंदर रख दे चाहे बाहर रख दे। तो दोस्तों ये तो हो गई इसकी बनाने की तरीका। तो दोस्तों अब इसकी प्राइस की बात ले बात कर लेते हैं। दोस्तों हमारे यहाँ पर इसकी प्राइस तेरह हज़ार रुपये है, 2सीटर की तेरह हज़ार रुपये है मात्र तेरह हज़ार। तो दोस्तों इसमें जंप रोल का यूज किया गया, सिर्फ सारी हैवी चीज़ लगती है इसमें, गद्दी हैवी लगती है, चालीस डायनेस्टी की गद्दी लगती है इसमें, चालीस डायनेस्टी याद रखना, इसीलिए इसकी कीमत थोड़ी महंगी है, बारह हज़ार रुपये है। तो दोस्तों रिटेल में थोक में आप ख़रीदना चाहते हैं तो आपको सस्ता पड़ेगा, ग्यारह हज़ार या दस हज़ार का पड़ जाएगा आपको। दोस्तों मिस्त्री की प्राइस इसकी है, मिस्त्री एक हज़ार रुपये लेता है इसकी बनाने के, 2सीटर के एक हज़ार रुपये लेता है मिस्त्री।
तो दोस्तों, अब इसकी कॉस्ट की बात करते हैं। इसमें कपड़ा इसका अच्छा ही कपड़ा लगता है, कपड़ा लगता है इसमें सौ रुपये मीटर कपड़ा आता है इसका, सौ रुपये मीटर उस कपड़े को लगाते हैं हम। रैगजीन का यूज़ नहीं करते, रैगजीन क्योंकि ख़राब हो जाती है, कपड़े का यूज़ करते हैं। कपड़ा बहुत बेस्ट कपड़ा आ रहा है आजकल, फूलों वाला कपड़ा आ रहा है, हर तरह का कपड़ा आता है। दोस्तों, इसके कुशन, हत्तों के लिए कुशन अलग बनते हैं। अगर और कुछ जानकारी चाहे तो कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।